व्हाइट ग्रब, सफ़ेद लट, हुमणी, गोबर का कीड़ा और भी इसके कई सारे नाम हैं जो कि इस कीड़े को हम अलग अलग नाम से पुकारते हैं। और ये जो कीड़ा है हमारी सभी प्रकार की फ़सलों को, जैसे अदरक, मूंगफली, अरहर और भी बहुत सारी ऐसी फ़सलें हैं जिनको ये नुकसान पहुंचाता है और हमारी फ़सलों की जड़ों को काट कर ये पौधे को सुखा देता है। तो आज की वीडियो में हम यही जानेंगे कि इस ख़तरनाक कीड़े को कैसे नियंत्रण करना है, ये क्यों आता है और इसका जैविक नियंत्रण हम कैसे करेंगे और उसी के साथ साथ हम इसको रासायनिक तरीके से कैसे नियंत्रण करेंगे। आज के वीडियो में हम यही सब बातें काफ़ी विस्तार से करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो किसान भाइयों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये सफ़ेद लट कीड़ा हमारे खेतों में क्या करता है, क्यों आता है, कहाँ से आता है और ये फसलों को नुकसान कैसे पहुंचाता है। तो जैसा कि यह कीड़ा गोबर का कीड़ा भी कहा जाता है और नाम से ही साफ है कि ये कीड़ा गोबर में पाया जाता है और ये गोबर में क्यों आता है और गोबर के साथ साथ हमारे खेत में भी क्यों आता है। तो किसान भाइयों, जो गोबर होता है वो गोबर अगर हम गोबर की खाद खेत के अंदर डालते हैं या फिर डालने वाले रहते हैं जहाँ पर हम गोबर का ढेर बनाते हैं या फिर जहाँ पर हम गोबर इकट्ठी करते हैं, वहाँ पर क्या होता है कि जब सेमी कंपोस्ट खाद होती है, यानी कि आधी पकी आधी कच्ची खाद होती है, उसमें क्या है कि सेलुलोज नामक एक पदार्थ पाया जाता है और जो सेलुलोज होता है वो इस सफ़ेद गिडार या वाइट ग्रब का बहुत ही प्रिय भोजन होता है। और इस गोबर की तरह ही जो हमारे खेत में हम कुछ फसलों, जैसे कि आप कोई भी फसल काटते हैं तो उसका जो निचला हिस्सा होता है वो खेत में ही रह जाता है। अब वो धीरे धीरे कंपोस्ट होना होने लगता है, यानी कि सड़ने लगता है। और और उसको सड़ने पर जब वो आधा सड़ जाता है, आधा कच्चा रहता है, आधा सड़ जाता है, तो वैसी अवस्था में जो पदार्थ हमारे खेत में डंठल वगैरह जो रहते हैं उसमें भी आधा सड़ जाता है, आधा कच्चा रहता है, तो ऐसी अवस्था में उसमें भी सेलुलोज की जो मात्रा है वो पाई जाती है। तो इसी के कारण गोबर का कीड़ा है वो खेत में भी पाया जाता है, ताकि जो वो सेलुलोज है उसको खा सके और जो सेलुलोज होता है ये इसका प्रिय भोजन होता है। इसी के वजह से हमारे खेत में भी पाया जाता है। तो किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि हमारे खेतों तक पहुंचता कैसे है। तो जब हम गोबर की खाद को हमारे किसी फसल में, खेत में डालते हैं तो जो हमारी गोबर की खाद होती है, अगर आधी कच्ची आधी पक्की होती है तो ये उसके साथ हमारे खेत तक पहुँच जाते हैं। और सबसे पहले ये पंख वाले कीट का रूप लेते हैं, उसके बाद धीरे धीरे ये वाइट ग्रब में परिवर्तित होते हैं। तो ये उड़कर नीम की टहनियों पर जाते हैं और नीम भी इसका प्रिय भोजन है। और रात में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर इसके आपको उड़ने वाले कीड़े मिल जाएंगे। तो नीम पर पाया जाता है और नीम से ये फिर अगर खेतों में कुछ सड़ी गली अधकची खाद होती है या फिर डंठल होते हैं तो वहाँ तक पहुँचता है और वहाँ पर फिर ये अपने अंडे छोड़ देता है और उस अंडों से फिर सफ़ेद लट या फिर वाइट ग्रब गिडार उत्पन्न होती है। तो ये दो कारण थे कि सफ़ेद लट किस तरीके से हमारे खेत तक जाता है। और इसकी लाइफ साइकिल पूरे एक साल की होती है और एक साल में ये अपनी पूरी लाइफ को पूर्ण करता है। यानी ये हमारी फसलों को नुकसान कैसे कैसे पहुंचाते हैं, सबसे मेन टॉपिक यही है। तो किसान भाइयों, हमारी जो फसलें होती हैं उसकी जड़ें जो होती हैं, उन जड़ों में भी एक प्रकार का जो सेलुलोज होता है या फिर कार्बन होता है, उस उस पर जो जीवाणु होते हैं उन जीवाणु को ये खाता है। और जब वो उन जीवाणु को खाता है तो जाहिर सी बात है कि जो हमारी फसलें होंगी तो उसकी जड़ों को भी ये खाएगा। और उसको खाते जब ये कीड़ा उसको खाता है तो हमारे पौधों की जड़ें कट जाती हैं और हमारे पौधे पीले पड़कर सूखने लगते हैं। तो इस प्रकार से ये हमारे पौधों को नुकसान पहुंचाता है। और अगर आप इसको जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं या फिर आप इसको आपकी किसी फसल में आपको इस प्रकार की दिक्कत आ रही है, फसल पीली पड़कर सूख रही है, तो उसको आप उखाड़ के देखिए, उसके अंदर वाइट ग्रब होगा, उसके अंदर आप ज़मीन के अंदर कुरेद के देखिए कि आपको वाइट ग्रब दिख रहा है या फिर नहीं। तो अगर किसी फसल में सड़न गलन होती है उसके कारण भी पौधे पीले पड़कर सूखते हैं। तो दो कारण मुख्यतः रूप से होता है, एक तो वाइट ग्रब और एक सड़न गलन। तो अगर वाइट ग्रब की वजह से फसलें पीली पड़ती हैं, सूखती है, तो उसके लिए हमें वाइट ग्रब को ख़त्म करना होगा। अब वाइट ग्रब को ख़त्म करने के लिए हम दो रास्तों का उपयोग कर सकते हैं। दो प्रकार से इस वाइट ग्रब को नष्ट कर सकते हैं। सबसे पहला जैविक विधि से और दूसरा विधि है रासायनिक विधि से। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं इसके जैविक विधि से इसको कैसे नियंत्रण करना है। तो अगर आप इसको जैविक विधि से नियंत्रण करना चाहते हैं तो एक मेटारेजियम एनिसोपली नाम से एक जैविक जीवाणु होते हैं, उसी के साथ साथ बवेरिया बेसियाना नामक भी जीवाणु होते हैं। अगर आप इनका प्रयोग अपनी ज़मीन में करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है और इस वाइट ग्रब को वो काफ़ी अच्छे तरीके से नष्ट कर देते हैं। अब उसको उपयोग कैसे करना है, उसको उपयोग करने के लिए आप बवेरिया बेसियाना या फिर मेटारेजियम एनिसोपली। इन जीवाणुओं को आप पक्की गोबर की खाद में मिला दीजिए, उसमें गुड़ का पानी डालिए और कुछ दिनों तक उसको अच्छे से छायादार स्थान पर रख दीजिए और उसको ढक कर रखना है। उसके बाद आप उसको कुछ दिन तक रखिए, पंद्रह दिन तक उसको रखिए और उसके बाद आप उसको खेत में, एक एकड़ खेत में बिखेर दीजिए। अब इसकी मात्रा कितनी लेनी है इन जीवाणु की, जो मेटारेजियम एनिसोपली है उसको दो दो किलो के लगभग लेना है और उसमें गोबर की खाद में मिलाकर उसको अच्छे से ढकना है और फिर खेत में छिड़क देना है, जिससे क्या होगा कि जो जीवाणु है वो पूरी ज़मीन में फैल जाएँगे और जो white grub है उस पर ये सीधा आक्रमण करते हैं और इस white grub को या सफ़ेद लट को नष्ट कर देते हैं। तो ये था एक प्रकार से जैविक तरीका और जैविक तरीके से नियंत्रण करने की विधि। अब हम जान लेते हैं कि रासायनिक तरीकों से हम इसको कौन-कौन सी दवाई से कंट्रोल कर सकते हैं। तो मैं आपको कुछ दवाइयों के नाम बताऊंगा, आप उन दवाइयों को चाहे तो नोट कर सकते हैं, उन दवाइयों के उपयोग से आप इसको नष्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्लोरोपाइरीफास 50% ईसी के बारे में। जो क्लोरोपाइरीफास होती है इसकी, इसका अगर आप उपयोग करते हैं तो इसके उपयोग से भी जो सफ़ेद ग्रब या white grub होता है ये अच्छे तरीके से कंट्रोल में आ जाता है। और किसी भी फसल में आपको दिक्कत आ रही है तो आप इसकी ड्रिंचिंग कर सकते हैं। आपको 20 लीटर पंप के पानी के साथ, 20 लीटर पानी के साथ करीब 100 एम एल क्लोरोपाइरीफास का उपयोग करना है और सीधे ड्रिंचिंग कर देना है पौधों की जड़ों में, तो उससे white grub आसानी से ख़त्म हो जाता है। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे फिप्रोनिल की। फिप्रोनिल का अगर आप उपयोग करते हैं तो उसका भी अच्छा रिजल्ट है और इसको आप किसी खाद के साथ, रेत के साथ मिलाकर पूरे खेत में छिड़क दें और जहाँ पर आपको ये परेशानी आ रही है वहाँ पर आप डालकर पानी लगा दें या फिर बारिश होते टाइम डालें तो जो ये पूरे खेत में फैल जाती है और अंदर तक ज़मीन के नीचे तक जाती है और इस प्रकार से ये इसको नष्ट करती है। और नंबर तीन पर बात करेंगे डेटेंसू की, जो कि एक रामबाण इलाज है और काफ़ी अच्छा तरीका है इस white grub को कंट्रोल में करने का। तो अगर आप डेंटेट्सू का उपयोग करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे तरीके से इस white grub से कंट्रोल मिल जाता है और इसका उपयोग आपको करना 100 ग्राम प्रति एकड़ से इसका उपयोग करना है और आप इसको खा ऐसे किसी रेत वेत के साथ मिलाकर भी डाल सकते हैं खेत के अंदर। और अगर आप इसको ड्रिंचिंग करना चाहते हैं तो ड्रिंचिंग के लिए कुछ छोटे पाउच के रूप में भी ये आता है और इसका उपयोग आप ड्रिंचिंग से भी कर सकते हैं। तो ये कुछ रासायनिक उपाय थे और ये जो आता प्रोडक्ट आता है ये सुमिटोमो कंपनी का डेट टेंसू नाम से आता है और व्हाइट ग्रब के लिए काफ़ी प्रचलित और बेस्ट प्रोडक्ट है, तो आप इसका उपयोग ज़रूर करें। तो किसान भाइयों, यह थी व्हाइट ग्रब से निजात पाने के बारे में एक वीडियो। और आप अदरक की फसल में अगर सड़न लग रही है तो इस बार का, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि उसको उखाड़ कर देखें, उसके नीचे मिट्टी को कुरेद कर देखें, कहीं उसमें व्हाइट ग्रब तो नहीं है, वो पौधों को काट तो नहीं रहा है। तो अगर व्हाइट ग्रब है तो आप इन प्रोडक्ट का यूज़ करें और आपकी फसल को बचाएं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। जय जवान जय किसान, धन्यवाद।